असलाम हुआलेकम नाजरीन नूरानी खबरों में आपका खेर मक्तम है नाजरीन हम सब के चहेते भाईजान यानि कि बॉलिवुड के दबंग कहने का मतलब हुआ फिल्मी दुनिया के टाइगर यानि कि सल्मान भाईजान ने आज अपना 54 जन्म दिन मनाया है जिसमें भाईजान ने अपने पिता सलीम खान के साथ केक काटा इस दौरान सल्लुमिया अपने भाण्जे को गोद में उठाए हुए नजर आए नाजरीन जहां एक और सल्मान खान अपने जन्म दिन को बड़ी शान और शौकात के साथ सेलिबरेट करते हैं वही उनके लाखों दिवाने भी अपने अपने तरीके से उनके जन्म दिन को सेलिबरेट करते दिखाई देते हैं ऐसे ही सलमान खान के एक फैन ने गरीब बच्चों के साथ सलमान खान का जन्म दिन दिल्ली की जामा मस्जित के पास सेलिबरेट किया जिसमें दरजनों की संख्या में सडक पर सोने वाले बेघर बच्चों के साथ उन्होंने सलमान भाईजान का जन्म दिन मनाया जब हमने उनसे सलमान भाईजान के बारे में पूछने और कुछ कमेंट्स के लिए कहा तो उन्होंने कमेंट्स करने से साफ मना कर दिया और कैमरे के सामने नहीं आई उन्होंने कहा कि ये सब वो पब्लिसिटी के लिए नहीं करते हैं और कहा कि वो पिछले दस बर्शों से ऐसे ही भाईजान का जन्दिन मनाते आ रहे हैं और उनकी लंबी उम्र की दुआ करते हैं कि अल्ला ताला उनकी हिफाज़त अता फर्माए नाजरीन नजाने कितने ऐसे ही छुपे हुए सल्मान भाईजान के फैन होंगे जिनकी दुआओं के चलते सल्मान खान अभी तक बॉली बुट बर राज कर रहे हैं नाजरीन अब हम आपको सल्मान खान के बारे में कुछ अहम जानकारी देते हैं जो शायद आपको पता नहीं हो सल्मान खान का पूरा नाम है अब्दुल रशीद सल्मान खान और सल्मान खान हिंदी फिल्मों के मशूर अविनेता तो हैं ही ये इसके साथ साथ में निर्माता, टेलिविजन परसनालिटी और समाच से भी भी हैं लोग उन्हें प्यार से सल्लू भाई या भाईजान इन नामों से भी पुकारते हैं उन्होंने अपने करियर में कई छोटी बड़ी फिल्मों में काम किया और धीरे धीरे उनके प्रशन्सकों की संख्या लगातार बढ़ती गई उन्होंने इंडस्टी में अपना एक अलग मुकाम स्थापित किया है और वे हिंदी सिनेमा के अग्रडी अभिनेताओं में से एक हैं अगर हम मौजूदा समय की बात करें तो उनकी फैन फॉलोविंग का आलम ये है कि उनका जो घर है गेलक्सी अपार्टमेंट उस घर के बाहर उनके चाहने वालों की भीड लगी रहती है उनके फैन्स की दीबानगी कुछ ऐसी है कि उनकी एक जलक के लिए प्रशनसक बेताब रहते हैं और कई घंटों तक उनके घर के सामने खड़े रहते हैं कई भार तो ऐसा हुआ है कि सल्मान खान को अपने फैन्स की बजा से काफी दिक्कतों का सामना भी करना पड़ा है अगर हम टाइम सेलेप्स, बॉलीबूड एक्टर्स, इंडेक्स, रेटिंग की बात करें तो सल्मान भाईजान उसमें बराबर टॉप पर रहते हैं नासरीन सल्मान खान का जो जन्म हुआ, सल्मान खान का जन्म मद्य प्रदेश में हुआ है उनके पिता का नाम सलीम खान है और सलीम खान मश्भूर फिल्म लेकक है उनकी मा हैं सुषीला चरक जो बाद में सल्मा हो गई है उनके पिता जम्मू कश्मीर से हैं तो बहीं उनकी मा मराटी हैं पूर्व अभनेत्री हैलन उनकी स्वते लीमा है सल्मान खान के दो भाई भी हैं जिनका नाम अरवाज खान और सुहेल खान है अर्वाज खान की शादी पहले बीजे रही और अभिनेत्री मलाइका अरोडा खान से हुई और सलमान की दो बहनें भी हैं जिनका नाम अलबीरा और अर्पिता है अगर हम बात करें सल्मान खान की पढ़ाई की तो सल्मान खान की पढ़ाई ग्वालियर के सिंधिया स्कूल से हुई जहां वे अपने भाई अरवाज खान के साथ पढ़ते थे इसके बाद की पढ़ाई उन्होंने मुंबई के बांदरा इलाके में स्थित सेंट स्टेनलोस हाइ स्कूल से की सल्मान खान ने अपने अभने करियर की शुरुआत साहिक अभनेता के तौर पर की थी और इसके बाद तो तेरे नाम में उनके अभने की बहुत तारीफ हुई और उन्होंने सभी को भवख कर दिया इस फिल्म में सल्मान को लेकर उनके फैन्स की दिबान की कुछ यू थी कि उन्होंने सल्मान की तरह ही अपने बालों की स्टायल रख ली थी और वो हेयरिस्टाइल भी तेरे नाम के नाम से मश्हूर हो गया था इसके बाद उन्होंने कई फिल्मों में काम किया लेकिन पिछले कुछ सालों से उनके प्रशन्सकों में इसलिए भी इजाफा हुआ है क्योंकि उन्हें एक्शन फिल्मों में ज्यादा पसंद किया गया फिल्म बांटिट के बाद से उन्होंने लगातार हिट फिल्मों की जड़ी लगा दी उनकी जो प्रिसिद्ध फिल्में हैं उनमें मैंने प्यार किया पत्थर के फूल, साजन, अंदाज अपना अपना, हम आपके हैं कौन, करन अरजुन, खामोशी, जुड़वा, प्यार किया तो डरना क्या, बंधन, बीवी नमबर बन और इसके अलाबा, हाल में जो उनकी फिल्में आई, टाइगर जिंदा है, टाइगर, तबंग, किक, बजरंगी भाईजान और ऐसी तमाम फिल्में सल्मान भाईजान ने दी हैं, जो आज भी मील का पत्थर बनी हुई है, नाजरीन सल्मान भाईजान की जो सबसे बड़ी ख कमाते हैं, लेकिन उस कमाई का एक बड़ा हिस्सा सल्मान भाईजान सेबा में खर्च करते हैं, खिद्मत में खर्च करते हैं, सल्मान भाईजान ने कई स्कूल, कॉलेजिस बन भाई हैं, सल्मान भाईजान गरीब बच्चों को पढ़ाने पर बहुत जोर देते हैं, और इत शादी करने में बहुत ही इंट्रेस्ट रखते हैं यह सलमान भाईजान है और इसके अलाबा नाजरीन एक बात तो है जो आपको सलमान भाईजान तक खीच कर जरूर ले जाएगी और वो यह है कि सलमान भाईजान गरीबों के इलाज पर तो खर्च करते ही हैं और इसके प्रवी उम्र दे। के हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुचती रहे। अपनी शिकायतें और अपने सुझाओ आप हमें कमेंट बॉक्स के जरीए भेज सकते हैं। अल्हा हाफेज।